दोस्तों आज की इस वीडियो में हम किसी भी वीडियो के background को रिमूव करना सीखने वाले हैं और उस background के बदले किसी दूसरे background को हम उस वीडियो में लगाना भी सीखेंगे। नॉर्मली क्या होता है, लोग background remove करने के लिए ग्रीन पर्दे का यूज करते हैं, क्योंकि जो ग्रीन कलर होता है वो हमारी बॉडी के कलर से एकदम डिफरेंट होता है, तो उसे रिमूव करना बिल्कुल आसान होता है। लेकिन आज के समय कई सारे एडवांस सॉफ्टवेयर ऐसे अभी आ चुके हैं जिनकी वजह से आप किसी भी वीडियो के background को रिमूव कर सकते हैं और उसके बदले कोई दूसरा background उसमें लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक वीडियो यहाँ पे हम ले लेते हैं। ये वीडियो आप देख सकते हैं, इसके background का कलर अभी किसी भी हिसाब से ग्रीन, बिल्कुल ग्रीन नहीं दिखाई दे रहा है, अलग-अलग इसमें कलर दिखाई दे रहे हैं। तो हम आज की इस वीडियो में इस वीडियो के background को रिमूव करेंगे और इस background के जगह किसी दूसरे background को लगाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये वीडियो प्ले करके भी ये लड़की जो परफॉर्म कर रही है, इसके background को आज हम रिमूव करेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो प्ले स्टोर में जाना है और एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है जिसका नाम है kinemaster. सर्च बॉक्स में आपने टाइप करना है kinemaster. जैसे ही आप kinemaster टाइप करते हैं तो इस kinemaster एप्लीकेशन को आपने इंस्टॉल कर लेना है और इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपने इसे ओके कर देना है और जितनी भी ये परमिशंस मांगता है सबको आपने यहाँ पे अलाउ कर देना है। तो यहाँ पे अभी kinemaster एप्लीकेशन खुल चुकी है। यहाँ पे कोई भी वीडियो एडिट करने के लिए आपको यहाँ पे देख सकते हैं क्रिएट वाला ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है। इसके बाद क्रिएट न्यू वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे अपना रेशियो आपने अभी यहाँ पे चूज़ कर लेना है कि यहाँ पे सिक्सटीन इंटू नाइन लेना चाहते हैं या नाइन इंटू सिक्सटीन लेना चाहते हैं। जो नॉर्मली यूट्यूब वीडियोज होती हैं उनके लिए सिक्सटीन इंटू नाइन रेजोल्यूशन चलता है और जो टिकटॉक या इंस्टाग्राम वीडियो होती हैं उनके लिए नाइन इंटू सिक्सटीन जो रेजोल्यूशन है वो चलता है। यहाँ पे हम इंस्टाग्राम जो शॉर्ट है वो उसे उसका background remove करने वाले हैं, तो यहाँ पे हम नाइन इंटू सिक्सटीन ले रहे हैं। तो यहाँ पे ये सेलेक्ट करके आपने क्रिएट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और जितनी भी ये परमिशंस मांगता है सबको आपने यहाँ पे अलाउ कर देना है। इसके बाद कुछ इस टाइप का इसमें इंटरफेस दिखाई पड़ता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो आपने वो वाला वीडियो ले लेना है जो भी background आप इसमें नया background लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पे मीडिया वाला आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
तो
यहाँ पे अभी हमने वो वीडियो ले ली है जो भी background हमने लगाना है। इसके बाद आपने यहाँ पे वो वीडियो लेनी है जिसका भी background आप रिमूव करना चाहते हैं, लेकिन वो वीडियो आप यहाँ पे मीडिया वाले ऑप्शन से सेलेक्ट नहीं करेंगे। जो प्राइमरी वीडियो है, जो भी background आप लगाना चाहते हैं वो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद दूसरी वीडियो जिसका background आप रिमूव करना चाहते हैं, यहाँ पे लेयर वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके अंदर आप मीडिया वाला ऑप्शन देख सकते हैं, यहाँ से आप वो वीडियो सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे जैसे हम वो वीडियो यहाँ पे इसमें सेलेक्ट कर रहे हैं और यहाँ पे आपने ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं दोनों वीडियो हमारे यहाँ पे आ चुके हैं। वो वीडियो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी background हमने लगाना है वो पीछे है और जिसका background हमने रिमूव करना है वो वीडियो आप यहाँ पे आगे पे देख सकते हैं। अभी हम जिसका background remove करना है उस वीडियो को थोड़ा सा यहाँ पे एडजस्ट कर रहे हैं और इसे हम फुल स्क्रीन में यहाँ पे अभी एडजस्ट कर रहे हैं।
तो जैसे अभी हमारा ये वाला वीडियो अभी फुल स्क्रीन में एडजस्ट हो चुका है और पीछे वो वाला background है जो भी background हमने इसमें लगाना है। तो आपने यहाँ पे क्या करना है, ये वाली लेयर इसमें सेलेक्ट कर लेनी है जिस भी वीडियो का background आप इसमें रिमूव करना चाहते हैं। और यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। तो थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई पड़ते हैं। ये Chroma key वाला ऑप्शन आपको एक दिखाई पड़ता है। ये Chroma key वाला ऑप्शन आपको तब यूज में होता है जब आपके वीडियो का background जो है वो ग्रीन है, तो इससे ग्रीन background Chroma key से रिमूव किया जाता है। लेकिन हमारा जो वीडियो है उसमें अलग अलग कलर है, तो इसका background remove करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं Magic Remover वाला एक ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है। तो यहाँ पे Magic Remover वाले ऑप्शन पे आपने यहाँ पे टिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे टिक करते हैं तो अभी ये प्रोसेसिंग हो रही है और आपका जो वीडियो का background है वो रिमूव हो रहा है।
थोड़ी देर वेट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी इस वीडियो का जो background है वो रिमूव हो चुका है और जो हम background लगाना चाह रहे थे वो अभी इसके पीछे आ चुका है। इस वीडियो को अगर आप प्ले करके देखते हैं तो यहाँ पे प्ले वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही हम इसे वीडियो को प्ले करते हैं तो अभी आप देख सकते हैं जो background था वो बिल्कुल पूरी तरह से अच्छी तरह से अभी इसमें रिमूव हो चुका है। इसे आप छोटा या बड़ा करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपने क्लिक करना है और इस वीडियो को अगर आप ट्रिम करना चाहते हैं और भी छोटा बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे इस कैंची वाली आइकन पे आपने क्लिक करना है और जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इसे राइट साइड वाला आपने इसमें पोर्शन काट देना है। जैसे आप राइट साइड वाला पोर्शन इसमें काटते हैं तो अभी ये थोड़ा सा और इसमें ट्रिम हो चुका है। तो इसे एक्सपोर्ट करने के लिए अब अपनी गैलरी में लाने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे ऊपर पे साइड यहाँ पे इस आइकन पे आपने क्लिक करना है। इस आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको अलग-अलग ऑप्शन इसमें देखने के लिए मिलते हैं तो कि किस रेजोल्यूशन में आप इसे सेव करना चाहते हैं। हम इसे 1080p में सेव करना चाहते हैं अपनी गैलरी में, तो यहाँ पे हमने ये वाला रेजोल्यूशन इसमें चूज कर लिया है। इसके बाद आपने सेव एज वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे सेव एज वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो अभी आपका जो वीडियो है वो सेव हो रहा है। सेव होने के बाद ये वीडियो आपकी गैलरी में आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप किसी भी वीडियो के background को kinemaster एप्लीकेशन की मदद से रिमूव कर सकते हैं। धन्यवाद।